नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। इंपॉर्टेंट अपडेट है, फिलहाल हुए हैं दस बज के पंद्रह ए एम, ठीक है। और अभी वीडियो बनाना ज़्यादा खास है, ज़रूरी है, वो मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ, ठीक है। उससे पहले एक बार देख लेते हैं Disclaimer को। ये देखना, पढ़ना, लिखना, समझना बहुत ही मैंडेटरी है, अनिवार्य है। उसके बाद आप चार्ट पे आ जाइए, ठीक है। उससे पहले जो मैंने यहाँ पे दिया है, क्या कहते हैं आपको टेलीग्राम पे, ठीक है, एक ये दिया है बाईस एक सौ पाँच पे बाई और BANKNIFTY forty six thousand eight hundred पे बाई। सपोर्ट यहाँ पे लिखे हैं, ठीक है, उनको मेंटेन करके रखिएगा। अब आ जाते हैं कि थोड़ा सा आपका कॉन्फिडेंस बढ़े तो मैं चीज़ें आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ, है ना। ये देखिए, जैसे कि कल मैंने आप कहा था आपसे कि अगर आप ये पिछले तीन दिन देखते हैं तो कोई भी दिन ऐसा नहीं है कि रेड कैंडल बनी हो। रेड कैंडल मतलब कि मार्केट जहां ओपन हुआ हो उसके नीचे क्लोज किया हुआ, ये एक भी दिन हमें नहीं देखने को मिला, ठीक है। तो मार्केट की पल्स क्या बोल रही है, प्राइस एक्शन क्या बोल रहा है, ठीक है, कि मार्केट में वीकनेस नहीं है। ये मतलब मोटा मोटा मार्केट का सार कह लीजिए आप, मार्केट जो पिछले तीन चार दिन से चल रहा है ये मार्केट का आउटकम है, ठीक है, जो फील किया जा जो फील किया जा सकता है और जो प्रो थोड़ा सा ज़्यादा एक्सपीरियंस रखता है वो चीज़ चीज़ को देख सकता है। ना अब आती है ट्रेडिंग की बात, ठीक है। ट्रेडिंग की बात क्या थी, दो चीज़ें डिस्कस हुई थी कि या तो जितना आप इसको इक्कीस नौ सौ के आसपास से खरीद सके, क्यों? क्योंकि भैया ये बहुत ज़बरदस्त डिमांड जोन है, ये आप देख रहे हैं, ठीक है। इन दो कैंडल को भूल जाओ, ये मैंने आपको कल भी बोला था, है ना, इन दो कैंडल को भूल जाओ, ये बहुत ज़बरदस्त डिमांड जोन है। या फिर दूसरा, आपको इस लाइन के ऊपर जाता हुआ मिले, दिख रहा है आपको, ठीक है। ये लेवल क्या था, twenty two thousand and eighty. मैं थोड़ा सा और श्योर होना चाहता था तो हमने बाईस एक सौ पाँच पे आज इसको। अब देखने वाली चीज़ क्या इंपॉर्टेंट, ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ, यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो एक सप्लाई जोन है। सप्लाई जोन मतलब जहाँ पे लोग प्रॉफिट बुकिंग कर लेते हैं, ये दिख रहा है आपको, है ना, ये वाला एरिया, ये बेसिकली तो ये क्या है, ट्वेंटी टू थाउजेंड टू हंड्रेड। बार बार इधर जाके नीचे, इधर जाके नीचे, नीचे, नीचे। क्या आज भी ऐसा होगा? क्या आज भी ऐसा होगा? ठीक है, हो सकता है भाई, बिल्कुल हो सकता है, पर चीज का ध्यान रखिएगा, क्लोजिंग अगर इस चैनल के बाहर आती है, आउटसाइड आती है, तो तेजी होगी कम से कम इतनी, कितनी, इतनी जितनी ये ब्रेथ है, ठीक है। तो एक तो ये चीज़ देखनी है, क्या आपको क्लोजिंग बाईस एक सौ के ऊपर मिलती है, इसके ऊपर आती है ग्रीन कैंडल के साथ, बढ़िया। दूसरा, यहाँ पे ज़रूर ये तंग होगा 22,200 के पास, यहाँ पे ज़रूर ये तंग होगा, ठीक है। तो या तो आप बाईस एक सौ अस्सी के आसपास निकल जाइए। इसके बाद अगर ये लेवल ट्रिगर होता है 22,225, एसएल को शिफ्ट करिएगा 22175, टारगेट इज बाईस चार सौ प्लस, ठीक है। समझ आ गई बात? ये चीज़ को नोट कर लीजिए, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है इस वक्त जब मैं वीडियो बना रहा हूँ ये चीज़ बताने के लिए, ठीक है। और चीज़ समझ में आई हो तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाइएगा। टाइमली अपडेट कर रहा हूँ आपको कि आपको 22,200 को कैसे ट्रीट करना है, है ना। एक बार आर एस आई लगा के देखते हैं। भाई मुझे तो ब्रेकआउट दिख रहा है, ये पूरे पीस का, ये जो पूरा पीस है इसका ब्रेकआउट होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। लेवल पे कंफर्म हो जाएगा, 22,225 ट्रिगर हो जाता है। तो कोई 5 मिनट कैंडल क्लोज बेसिस नहीं, कोई कुछ नहीं, कोई फलाना ढिमकाना नहीं, ये ट्रिगर हो जाना चाहिए, ठीक है। आर एस आई तो दिखा रही है कि इस बार जो है थोड़ी तैयारी के साथ जा रहा है, ये आर एस आई दिखा रही है। और मनी फ्लो भी देख लेते हैं, यहाँ अभी डाउट है, ठीक है। अब आ जाइए थोड़ा सा BANKNIFTY के ऊपर। BANKNIFTY तेज लग रहा है, अब तेज लग रहा है। कल तक मुझे इसमें चीज़ समझ में नहीं आ रही थी, अब ये मुझे बढ़िया लग रहा है, ठीक है। 46,890 के आसपास है, 46,500 भी नहीं, 46,600 बेसिस क्लोजिंग, क्लोज हो जाए इसके नीचे, या आप एसएल रख लीजिए या सपोर्ट रख लीजिए, जो आपको रखना है रख लीजिए, ठीक है। मुझे ये 47,200 जाता हुआ तो दिख रहा है, 47,200, ठीक है। एसएल जो है <clears throat> यही मैंने जब बताया था, जब 46,750 चल रहा था टेलीग्राम पे, नहीं 46,800 चल रहा था, तो 46,600 पहला टारगेट मैंने 47,000 नहीं 47,200 के आसपास यहाँ पे बैंक पोजिशनल बेसिस है ये इंट्राडे। देखिए दोस्तों, मैं इंट्राडे ट्रेडिंग नहीं करता हूँ, मैं मार्केट को अवॉइड करता हूँ और मुझे कम से कम तीन से दो से तीन दिन या चार दिन का ट्रेड करने में मज़ा आता है। तो इसका जो जाना चाहिए इसको कम से कम, कम से कम यहाँ तक 47,200, इधर तक तो इसको जाना चाहिए। और जिस फॉर्मेशन से ये जा रहा है, ठीक है, इसकी कोई भी क्लोजिंग 47,370 के ऊपर आ जाती है, टारगेट इज 48,000। ये चीज़ नोट कर लीजिएगा, ठीक है। ये देखिए आरएसआई में ब्रेकआउट है और अभी प्राइस ने ब्रेकआउट नहीं दिया है। इसको क्या कहते हैं? पॉजिटिव डाइवर्जेंस, ठीक है। अभी आवरली चार्ट पे है, डेली चार्ट पे तो शायद क्लोजिंग होने के बाद या कल दिखेगा, बट आपने ट्रेडिंग करनी है तो थोड़ा सा एडवांस सेटअप आपने बनाने पड़ेंगे, है ना। डेली चार्ट पे भी ठीक दिख रहा है, ठीक है। तो ये है दोस्तों जो मुझे मार्केट फ़िलहाल लग रहा है। स्टॉक मुझे कौन से अच्छे लग रहे हैं? मुझे एच यू एल अच्छा लग रहा है। मैं जिनकी बात कर रहा हूँ पोजिशनल बात कर रहा हूँ, इंट्राडे की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। जाइडूज मुझे अच्छा लग रहा है। सब इन्फी को बुरा भला बोल रहे होंगे, मुझे इन्फोसिस इस, इस जगह पे अच्छा लग रहा है, 1490 के आसपास है, ये स्टॉक मुझे अच्छा लग रहा है। जेके सीमेंट अच्छा लग रहा है, इंडिया सीमेंट अच्छा लग रहा है, ठीक है। और, और कौन सा, एक दो स्टॉक और हैं, कॉनकॉर अच्छा लग रहा है, ठीक है। क्रॉम्पटन अच्छा लग रहा है, ये सारे मैं स्टडी करके बैठा हूँ, क्रॉम्पटन, ठीक है। And Apollo hospital, definitely Apollo hospital एक दो दिन नाटक करेगा पर इसका सेटअप बहुत बुलिश है, अपोलो हॉस्पिटल अच्छा लग रहा है। तो ये है इन स्टॉक में जहाँ पर आज की डेट में क्या तारीख है, आज 27 है ना, आज हाँ 27 मार्च बुधवार का दिन है। इनमें 2 से 3% आप ऐसे लगा लीजिए, ठीक है। 3 से 5% पहला टारगेट, 5 से 8% दूसरा टारगेट, 8 से 10% किस्मत हुई तो तीसरा टारगेट। कितने हैं ये? 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। 8 में से 4-5 तो मुझे लगता है हिट होने चाहिए पहला दूसरा टारगेट, ठीक है। इसमें से आप अवॉइड किसी को अगर करना चाहें तो कॉनकोर को कर दीजिए क्योंकि चल चुका है, ये नीचे से बाय कर रखा है। इंडिया सीमेंट को कर सकते हैं, ये चल चुका है, नीचे से बाय कर रखा है, ठीक है। क्रॉम्पटन को आप अवॉइड कर दीजिए, बाकी पे फोकस करिए, ठीक है, बाकी पे फोकस कर सकते हैं। 3 स्टॉक को आप अवॉइड कर दीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। होली ऑफर अभी भी चल रहा है क्योंकि ये कन्वर्ट हो जाएगा गुड फ्राइडे में, शुक्रवार तक, तो जिसको ज्वाइन करना है कर सकता है। And please don't ask me कि क्या सर्विस है, क्या कुछ है, जो कुछ है वहाँ पर है, आप लोगों के सामने है जो भी कुछ है, ठीक है। आपको ठीक लगे तो लीजिए, नहीं ठीक लगे तो मत लीजिए, ठीक है। और मैं कोई, हाँ क्लियर बता रहा हूँ, मैं कोई डाउट क्लियर सर्विस नहीं प्रोवाइड प्रोवाइड करता हूँ। काफ़ी लोगों को सर्विस लेके बात करनी है, मैं बातचीत नहीं करता हूँ भाई, ठीक है, कि मैंने ये लिया है तुम इसका क्या करना है, आप बात नहीं कर रहे हो, मैं बातचीत नहीं करता हूँ। मुझे कुछ नहीं पता किसने मेरी प्रीमियम सर्विस ली हुई है, कौन है वो आदमी, ठीक है। जो कुछ है वो आप लोगों के सामने है, एडवर्टीजमेंट है, आप लोग वहाँ से ज्वाइन करते हैं। और है क्या, जैसे दिए मैंने दो ट्रेड दिए हैं आज, लो बता देता हूँ मैं। Nifty का मैंने बाईस पाँच सौ की सी का ट्रेड दिया है चार अप्रैल का, सी एम पी फिफ्टी टू पे। BANKNIFTY का मैंने फोर्टी एट थाउजेंड सी का ट्रेड दिया है दस अप्रैल का। इस प्रकार के मैं ट्रेड देता हूँ। मुझसे कृपया करके बातचीत करने की कोशिश ना करें, मैं बातचीत नहीं करता हूँ किसी से, ठीक है। ना ही मैं किसी को पर्सनली लिंक देता हूँ कि आओ ज्वाइन कर लो। It is on the main channel, ये मेन चैनल है, सब कुछ यहीं पे है, आप लोगों के सामने है। यहाँ से ज्वाइन होता है करें, नहीं ज्वाइन कर, कर पाते हैं तो मेरे हाथ जोड़ के आप लोगों से माफ़ी है। मैं कहीं से किसी प्रकार से पर्सनली आपकी हेल्प नहीं कर सकता, ना तो ज्वाइन कराने में ना ट्रेड में, ठीक है। किसी से बात नहीं, कोई अगर आपसे बात कर रहा है, बहुत चैनल खुले हुए हैं, तो फ्रॉड कर रहा है वो आपसे, पर्सनली पैसे मांग रहा है, फ्रॉड कर रहा है, पर्सनली आपसे बात कर रहा है, फ्रॉड कर रहा है। मैं नहीं हूँ वो, ठीक है। ये मेरा चैनल है जिसके अंदर सब्सक्राइबर हैं तेरह हज़ार तीन सौ तैंतीस इस वक्त। यहाँ पे जो है वो मैं हूँ, बाकी मैं पर्सनली किसी से बातचीत नहीं करता, ठीक है। चलिए, thank you very much दोस्तों। बुरा लगे हाथ जोड़ के माफ़ी, ठीक है। कोई मतलब नहीं है किसी को पर्सनली गाइड करने से। आप अपनी मदद खुद नहीं कर सकते, इस दुनिया में कोई आपकी मदद नहीं कर सकता। एक गाइडेंस के तौर पे सर्विस है, आपको अच्छी लगे लीजिए, नहीं लगे ना लीजिए, ठीक है। Thank you.